Hello guys, welcome back to on my YouTube channel. Channel पर हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, आपने सब्सक्राइब किया ही होगा अगर आप 2021 बैच के हैं तो। तो इस वीडियो में हम जाने वाले हैं कि जो 5th semester है उसका एग्ज़ाम कब होगा। एग्ज़ाम होना इम्पोर्टेंट इसलिए हो जा रहा है क्योंकि सेशन काफ़ी लेट चल रहा है, ये आपको पता होगा। सेशन लगभग बात करें तो कम से कम 7 से 8 महीना सेशन जो है पूर्ण तरीके से लेट चल रहा है। और कब आएगा इसका एग्ज़ाम डेट, इसी के बारे में थोड़ा सा बात करने वाले हैं। आपको पता होगा जो है एग्ज़ाम अगस्त में होना है और अभी नहीं आया हुआ। तो क्या अगस्त में एग्ज़ाम हो सकता है? जहाँ तक हमको उम्मीद है 90% एग्ज़ाम अगस्त में नहीं होगा। ना होने का रीज़न भी है क्योंकि फोर्थ सेमेस्टर का क्या होना है। फोर्थ सेमेस्टर में आप तो पास हो गए होंगे, लेकिन टोटल 250 कॉलेज चल रहे हैं नर्सिंग के, तो बहुत से स्टूडेंट होंगे जो कि फेल हुए हैं। मतलब कम से कम 100-150 स्टूडेंट तो मान ही लो जो कि फेल हुए हैं फोर्थ सेमेस्टर में। तो उनके साथ क्या होना, वो एग्ज़ाम देंगे कि नहीं देंगे, उनका एग्ज़ाम फोर फिफ्थ सेमेस्टर के पहले करवाया जाएगा और रिजल्ट भी डिक्लेयर किया जाएगा नहीं किया जाएगा, ये भी सबसे बड़ा सवाल है यूनिवर्सिटी के पास। तो इसका भी कोई गाइडलाइन अभी यूनिवर्सिटी ने नहीं जारी की हुई। इसका भी गाइडलाइन उनको 5th semester के एग्ज़ाम करवाने से पहले, डेट शीट जारी करने से पहले ये भी चीज़ें उनको जारी करनी पड़ेगी। हमारे हिसाब से यही है, क्योंकि आईएनसी का जो रूल यही कहता है कि आप जो है क्लियर होने चाहिए बिफोर अपीयरिंग 5th semester. तो ये भी चीज़ें हैं, ये चीज़ जब तक नहीं आएगी तब तक कुछ नहीं हमको लगता मामला कि 5th semester की डेट शीट आ जाएगी। डेट शीट 2 महीना पहले आती है, आपको ही पता होगा डेट शीट जो है अटल बिहारी वाजपेयी की वो 2 महीना पहले ही आती है और 2 महीने से भी अब कम समय है, जो कि लास्ट अगस्त में 2000 जो पिछला एग्ज़ाम हुआ था वो लास्ट अगस्त में ही हुआ था। उसके पहले वाला जो एग्ज़ाम हुआ था वो फर्स्ट सेमेस्टर का वो शायद 4-5 अगस्त को था या 3-4 अगस्त को था। तो थोड़ा सा लगभग 20 से 25 दिन मामला डिले हुआ था, आगे शिफ्ट हुआ था। तो इस बार ज़्यादातर उम्मीद है, जो कि और स्टूडेंट्स से हमने पूछा, बात किया और इधर उधर ज़्यादा हमने पता नहीं लगाया, जो हमारा एक्सपीरियंस है वो बता रहे हैं आपको जो है एग्ज़ाम इस बार सितंबर में ही होगा और अगस्त में होने के चांसेस जो हैं वो 99% जो हैं वो कम ही अब नज़र आते हुए हो रहे हैं। तो एग्ज़ाम की टेंशन बिल्कुल ना लें, क्योंकि एग्ज़ाम सीट तो ऐसी है नहीं, एक हफ़्ता पहले एग्ज़ाम सीट आती है। यूनिवर्सिटी काफ़ी अच्छी है और इतनी अच्छी यूनिवर्सिटी मिलना भी अपने आप में बहुत बड़ा जो है आपके लिए ये कह सकते हैं कि पुण्य का काम है, क्योंकि हमने <laughs> यूपीएमएस में थे, Uttar Pradesh university of medical science में थे, तो वहाँ पे डेट शीट जो है वो कम से कम 10 दिन पहले ही आती थी। डेट शीट 10 दिन ही पहले आती थी, 10 से 15 दिन पहले ही शायद डेट शीट आती है वहाँ की। और हमारे समय में तो यही हुआ था, पंद्रह दस दिन पहले ही डेट शीट आई थी। तो दस दिन पहले ही डेट शीट आई थी और दस दिन के बाद जो है एग्ज़ाम जो होता था वो कंटिन्यू होता था। आपको तो एक दिन का गैप मिल जाता है। हमारे एग्ज़ाम जो है वो कंटिन्यू हुए हैं। सात पेपर थर्ड ईयर में था तो सात पेपर कंटिन्यू हुआ था, तो लड़के भी बेहोश हो जाते थे। तो ऐसी भी चीज़ें होती हैं जो हैं, हालांकि अब चीज़ें सुधर गई, अब चीज़ें बदल गई हैं, वहाँ पे भी चीज़ें अब सुधर गई, ऐसा नहीं होता है। एग्ज़ाम वगैरह के बीच में गैप वगैरह शायद मिलने लगा है और ईयर बैक वाला सिस्टम ख़त्म हो गया है। ईयर बैक पहले होता था, मान लीजिए अगर कोई स्टूडेंट सप्ली में फेल हो गया, वो सीधा उसका ईयर बैक हो जाता था। ईयर बैक वाला भी सिस्टम ख़त्म हो गया, प्रमोट वाला सिस्टम हो गया, मतलब वो नेक्स्ट ईयर में एग्ज़ाम दे सकता है, प्लस सप्ली भी दे सकता है। थर्ड ईयर तक उसका जो है प्रीवियस पूरा ईयर कंप्लीट हो जाना चाहिए, तभी वो फोर्थ ईयर में जाएगा। तो काफ़ी चीज़ें सुधर रही एजुकेशन सेक्टर में और अटल बिहारी वाजपेयी काफ़ी अच्छी यूनिवर्सिटी हमको लगी है अभी तक जो है, जहाँ तक उन्होंने अभी तक जारी किया हुआ है। लेकिन एक चीज़ अटल बिहारी वाजपेयी का जो ड्राबैक है, वो ड्राबैक है, वो पाँच सौ रुपये ले रही है फॉर्म फीस, ड्राबैक एक ये है। दूसरा ड्राबैक ये है कि वो जो आपका मार्कशीट है नहीं जारी कर रही, वो सीधा पीडीएफ भेज दे रही। दो रुपये का पीडीएफ आपके प्रिंसिपल के व्हाट्सएप नंबर पर चला आता, आपको ग्रुप में शेयर कर देते हैं। तो जो पीडीएफ है वो पीडीएफ वाला सिस्टम बनाए रखे, लेकिन जो मार्कशीट है वो धीरे धीरे भेजती रहे कॉलेज को और आपको भी प्रदान मार्कशीट हो जाए और आपके हाथ में वो मार्कशीट चली जाए तो ज़्यादा बेहतर होगा यूनिवर्सिटी के लिए भी और आपके लिए भी, क्योंकि मार्कशीट वगैरह मिल नहीं रही, सिर्फ पीडीएफ मिल जा रही, हाँ आप पास हो गए, आपके इतने नंबर आ गए, बस यही चीज़ें चल रही। चीज़ों में थोड़ा सा सुधार आना चाहिए और प्रयास करेंगे अभी नेक्स्ट मंथ में, मतलब अगस्त में, अगस्त में ज़रूर एक हम आरटीआई या तो दायर करते हैं जो है आरटीआई या तो अप्लाई करेंगे यूनिवर्सिटी के ऊपर, या तो कुछ ना कुछ तो इसके ऊपर करेंगे ही, क्योंकि मार्कशीट तो चाहिए ही। और अगर आप फ़ीस दे रहे हैं हर सेमेस्टर में पैंतालीस रुपये लग रहे हैं तो मार्कशीट नहीं मिल रही है, तो ये भी अपने आप में एक बहुत बड़ा चैलेंजिंग है आपके लिए भी और यूनिवर्सिटी के लिए भी। यूनिवर्सिटी के लिए कुछ नहीं, यूनिवर्सिटी लास्ट में बना के दे देगी, लेकिन मार्कशीट आना ज़रूरी है। और मार्कशीट कैसे आई कैसे नहीं आएगी इनको बता देना चाहिए जो मार्कशीट नहीं भेज रहे हैं। तो कुछ ना कुछ तो प्रयास करेंगे जो कि अगस्त में ही होगा। बाकी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस अपलोड होते रहेंगे, हो सकता है इस बार क्वेश्चंस अपलोड ना हो, लेकिन प्रयास करेंगे क्वेश्चन अपलोड कर देंगे जो हमारे पास क्वेश्चंस अवेलेबल अभी होंगे। अभी हमने क्वेश्चंस लिया नहीं है। तो Instagram Telegram link channel के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, उसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस वगैरह पीडीएफ वगैरह मिल जाएगा। थोड़ा सा कुछ ना कुछ चीज़ें शेयर करते रहते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए अपडेट के साथ। जय हिंद।